Advani भगोड़ा था और आज भी भगोड़े थे, वो देश थे, वो भाग के आए यहाँ, शरणार्थी हैं। और क्या Amit Shah जी नहीं शरणार्थी है? ये आपके कच्छ जो हैदराबाद में है, कच्छ के इलाके से आए, ये अपने दादा का परदादा का दिखाएंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। सीएबी और एनआरसी को लेकर देश भर में सियासत जारी है। विपक्षी नेता लगातार सरकार को कोस रहे हैं। वहीं राजद ने एक बड़ी बात कह दी है। राजद नेता और विधायक अबू दोजाना ने यहां तक कह दिया है कि Amit Shah खुद एक शरणार्थी है। आप सुनिए अबू दोजाना क्या कुछ कहते हैं।
लेकर के क्या लगता है जनता कितनी साथ आएगी आप लोग के?
देखिए, पूरे हिंदुस्तान की जनता जो सेकुलर हिंदू और मुस्लिम एक साथ है, ये फिरौनियत वाली बात आ गई एनआरसी को और कैब को एनआरसी लगाए थे, चलिए ठीक थे एनआरसी, लेकिन एनआरसी के लिए इन्होंने कैब डाला और कैब में इन्होंने हिंदू, सिख, ईसाई और बुद्धिस्ट को छोड़ दे को उन्होंने रखा और कैब से बाहर निकाल दिया मुसलमानों को। ये इसी दिन के लिए एक रात में पाँच लाख मुसलमान देश की आज़ादी के लिए फांसी पर चढ़े थे। इसी मट्टी में हिंदुस्तान के सरजमी पे पैदा हुए और ये उनकी मट्टी है, मट्टी से जुड़े हैं और मट्टी में मिलेंगे और एनआरसी का बहिष्कार करेंगे कैब का। क्या ये सावरकर आए थे देश की आज़ादी कराने के लिए? सावरकर की औकात थी? ये पाँच लाख मुसलमान हिंदुस्तान का एक रात में अंग्रेजों से लड़ाई लेके देश की आज़ादी के लिए फांसी पर चढ़ा। ये ये क्या बात करेगा? Advani भगोड़ा था और आज भी भगोड़े थे, वो देश थे, वो भाग के आए यहाँ, शरणार्थी हैं। और क्या Amit Shah जी नहीं शरणार्थी है? ये आपके कच्छ जो हैदराबाद में है, कच्छ के इलाके से आए, ये अपने दादा का परदादा का दिखाएंगे जनोला जी? हम तो दिखा सकते हैं, हम देश के देशभक्त हैं, देश में रहेंगे और इसी देश में मिटेंगे, लेकिन एनआरसी का बहिष्कार करेंगे। पूरे हिंदुस्तान की जनता हिंदू मुस्लिम एक साथ है और इनको उखाड़ फेंकेंगे। और ये टकराने हैं, बहुत गलत जगह इन्होंने हाथ डाला है और इसका खामियाजा बीजेपी भुगतेगी, इनका नामो निशान खत्म कर देंगे।
तो आपने सुन लिया, अबू दोजाना ने सीधे तौर पे कह दिया है कि Amit Shah क्या सर्टिफिकेट अपना दिखाएंगे और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कह दिया है कि मुसलमानों ने देश को आज़ादी दिलाई है, वीर सावरकर ने कुछ नहीं किया है। तो आ, कई तरह की बातें लगातार सीएबी को लेकर की जा रही थी और इस सब के बीच में सियासत लगातार जारी है। देश भर में आक्रोश देखने को मिल रहा है। वहीं बिहार में भी इसको लेकर तरह तरह की बयानबाजी भी सामने आई है। तो अबू दोजाना ने सीधे तौर पे कह दिया है कि Amit Shah खुद एक शरणार्थी हैं, क्या वो अपना सर्टिफिकेट दिखाएंगे, अपने परदादा दादा का सर्टिफिकेट वो दिखाएंगे। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कह दिया है कि देश को आज़ादी दिलाने का काम मुसलमानों ने किया था, तो एक बड़ा बयान Amit Shah को लेकर अबू दोजाना ने दे दिया है। इस बयान को लेकर अब सत्ता पक्ष के लोग, बीजेपी के लोग क्या कुछ कहते हैं, ये इससे भी हम आपको रूबरू कराएंगे। लेकिन सीएबी को लेकर लगातार राजनीति जारी है। देश भर में विपक्षी नेताओं ने अब कई तरह के बयान दिए हैं, जहां इन बयानों को लेकर सियासत तेज है। वहीं अब अबू दोजाना के इस बयान को लेकर क्या कुछ होता है, इस सब से हम आपको रूबरू कराएंगे। इसके लिए बन रहे Headlines Bihar के साथ। धन्यवाद।